जय हिंद दोस्तों, मैं स्वाति तोमर स्वागत करती हूं आपका अपने परिवार RG state exam YouTube channel पर। आप सब देख रहे हो मेरे पीछे कि बोर्ड पर मैंने दो शब्द लिखे हैं। दोनों शब्द दिखने में अलग-अलग हैं और इनका उच्चारण एक जैसा है, लेकिन जब बच्चा एग्जाम में बैठता है तो उसके पास टाइम की कमी रहती है और उसके उसके ऊपर दबाव भी बहुत रहता है, तब उस टाइम उन्हें दिखने में भी ये एक जैसे ही लगते हैं, लेकिन ये दिखने में अलग-अलग हैं और उच्चारण में एक जैसे हैं। तो मैंने पूछा है कि नवग्रह में कौन सा समास है और इस वाले नवग्रह में कौन सा समास है। तो देखो, हमें पता है कि इस ग्रह का अर्थ क्या होता है, घर, और इसका अर्थ नौ ना होकर नया होता है। क्या आप सभी बोलते हो कि नौ घर, दस घर, ग्यारह घर? नहीं, आप बोलते हो नया घर। तो नव का अर्थ क्या है? नया है। तो इसमें कौन सा समास है? देखो, नया क्या है आपका? विशेषण है। और घर क्या है आपका? घर आपका विशेष्य है। विशेष्य मतलब संज्ञा, ठीक है। तो कर, ये कौन सा समास है? कर्मधारय समास है। कर्मधारय समास क्या होता है कि जिसका पहला पद विशेषण हो और बाद का पद विशेष्य हो, उसे हम क्या कहते हैं? कर्मधारय समास कहते हैं। तो नवग्रह में कौन सा समास हुआ? कर्मधारय समास हुआ। कौन सा हुआ? कर्मधारय समास। अब ये नवग्रह, ये वाला कौन सा ग्रह है जो हमारे भी ग्रह होते हैं, नौ ग्रह, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, तो ये वाला वो ग्रह है। और यहाँ पे नव का अर्थ नया ना होकर नौ होता है, तो ये क्या हुआ? नौ ग्रह है। तो इसमें कौन सा समास हुआ? इसमें आपका द्विगु समास हुआ। द्विगु समास क्या होता है? जिसमें पहला पद संख्यावाची हो वो द्विगु समास होता है। तो इस तरह से इस समास में नवग्रह में द्विगु समास हुआ। अब मुझे उम्मीद है कि बच्चे इस शब्द में कंफ्यूज नहीं होंगे। इस तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे channel RG state exam YouTube channel को सब्सक्राइब करें।